Chalchitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
सिख है जो किसान है ना, चाहे सिख है चाहे जाट है चाहे कोई भी है, सब gathbandhan में जाएगा।
ये नफरत की राजनीति है, ये हमको नहीं चाहिए।
अपने जो हमारे सुप्रीमो हैं चौधरी जयंत जी, चौधरी अखिलेश जी, उन्होंने यही फैसला लिया है gathbandhan से ये हम लड़ाई लड़ेंगे। अब ये लड़ाई हमारी वोटों से ही लड़ी जाएगी, वैसे तो लड़ नहीं पाएंगे हम।
नमस्कार, CCA की यूपी chunavi charcha में आप सबका स्वागत है। आज हम उत्तर प्रदेश की shamli जिले के kairana vidhansabha सीट में हैं और kairana vidhansabha सीट के जो मुख्य दो प्रत्याशी हैं, एक gathbandhan की तरफ से samajwadi party के nahid hasan और दूसरी तरफ भाजपा की मृगांका सिंह। हम फिलहाल kairana vidhansabha के झिंझाना ब्लॉक में हैं। यहाँ पर एक काफ़ी बड़ी सिख जनसंख्या रहती है। यहाँ पर लगभग 74-75 के दौर में, 1974-1975 में हरियाणा से और पंजाब से कई सारे सिख किसान यहाँ पर आकर बसे थे और माना जाता है कि लगभग यहाँ पर 7,500 से 8,000 तक सिख वोटर हैं। आज हम बात करेंगे यहाँ के जो पंजाबी किसान हैं कि इस चुनाव में इनका क्या रुझान है, किस तरफ यहाँ पर पंजाबी समाज, सिख समाज किस तरफ वोट करने की सोच रहा है। मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ ज़्यादातर जो पंजाबी हैं वो किसान हैं, kisan andolan से भी जुड़े थे पिछले एक साल में, जो एक ऐतिहासिक kisan andolan हमारे दिल्ली के सरहदों पर हुआ था। जी ना अपना जी
सरदार दविंदर सिंह खैरा।
देवेंद्र जी, चुनाव आने वाला है, क्या इस बार आप लोगों का रुझान है?
सबसे पहले तो मैं CCA team को का धन्यवाद करता हूं और मेरी तरफ से सभी दर्शकों को राम राम, आदाब, सत श्री अकाल, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।
क्या इस बार चुनावी रुझान, जो आपने अलग अलग धर्मों के तरीके से जैसे लोगों को ग्रीट किया जाता है, आपने क्या यही धार्मिक एकता इस बार चुनाव में भी देखने को मिलेगी?
अब की बार ऐसा है जैसा कि जो हमारी सरकार है bjp, Bharatiya Janata party, उन्होंने किसानों को बहुत तंग किया है। उसी वजह से हमारे जो यहाँ के सभी लोग हैं, मतलब ये अपनी gathbandhan के प्रत्याशी nahid hasan को ही वोट देंगे।
आप कह रहे हैं gathbandhan के साथ हैं आप लोग, ऐसा क्यों है? भाजपा से आप लोग क्यों परेशान हैं?
भाजपा ने इतनी महंगाई कर दी जी, ना तो किसी पे बिल भरा जाता, इतना इतना ज़्यादा बिल है।
और पेट्रोल डीजल कितना महंगा, हर चीज़ की महंगाई है जी। इससे परेशान है जी किसान, बहुत ज़्यादा परेशान है।
ठीक है, मुझे आप ये बताइए कि किसान परेशान ज़रूर हैं और ये भी हम मान के चल रहे हैं कि आप जैसे कह रहे हैं कि इतना बड़ा एक kisan aandolan अभी हमने दिल्ली की सरहदों पर देखा था और उसमें देश भर के किसान जुड़े थे, लेकिन मुख्य रूप से पंजाब, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश के किसान थे। आप लोगों का उसमें क्या एक योगदान रहा था, आप लोग कितना जुड़े थे उसमें?
हम लोग भी देखे जी बहुत ज़्यादा साथ दिया। हमारे यहाँ से भी जैसे पंजाब हरियाणा से लोग गए, ऐसे ही ट्रालियाँ भर भर के कर जाते रहे, साल भर तक वहाँ पड़े रहे जी, साल से भी ज़्यादा ही। तो सरकार के तो जूम नहीं सरकी जी कान के ऊपर। तो इसी से तंग होकर के हम अपने जो हमारे सुप्रीमो हैं चौधरी जयंत जी, चौधरी अखिलेश जी, उन्होंने यही फैसला लिया है gathbandhan से ये हम लड़ाई लड़ेंगे। अब ये लड़ाई हमारी वोटों से ही लड़ी जाएगी, वैसे तो लड़ नहीं पाएंगे हम।
ये आप जो कह रहे हैं कि वोटों से लड़ाई है, क्या आप में से अगर कोई बताना चाहे कि क्या आपको लग रहा है कि ये लड़ाई अब सिर्फ एक चुनावी लड़ाई नहीं रह गई है, जो आपने कहा कि ये लड़ाई उससे भी शायद एक बड़ी लड़ाई है, लड़ने का तरीका शायद आज वोटों से है, लेकिन क्या ये उससे भी बड़ी एक लड़ाई बन गई है ये?
क्योंकि ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਕਿਸਾਨ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਕਿਸਾਨ ਇੰਨਾ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਕਿ ਆ ਸਾਡੇ ਲਾਗੇ ਜਿਹੜਾ ਕਰਨਾਲ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਹਰਿਆਣਾ,
जी।
ਇਹ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਫਸਲ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾ ਕੇ ਵੇਚ ਲਓ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਦੇ ਪੜੋਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ, ਇੱਕ ਹਰਿਆਣੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆਪਣੀ ਫਸਲ ਲੈ ਕੇ। ਐਤਕੀ ਕਣਕ ਦਾ ਵੀ ਇੰਨਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਪਿੱਛੇ ਹੋਇਆ, ਐਤਕੀ ਹੁਣ ਮੁੰਜੀ ਦਾ ਵੀ ਹਾਲ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੋਇਆ। ਜਿਹੜੀ ਮੁੰਜੀ ਅੱਜ ਵੱਢਣੀ ਸੀ ਉਹ ਅਸੀਂ 20-25 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਚ ਵੱਢੀ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਮੁੰਜੀ ਥੱਲੇ ਲੇਟ ਗਈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਆਮ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਪੀ ਦਾ ਹੈ ਕਰੀਬਨ ਉਹ ਸਾਰਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਹੀ ਲੜਾਈ ਵੋਟਾਂ ਦੀ ਲੜ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਭਜਾਈਏ ਔਰ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੀ gathbandhan ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਸ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਲਿਆਈਏ।
मैं एक चीज़ अपने दर्शकों को बता दूं, अक्सर जब पश्चिम उत्तर प्रदेश के किसानों की बात होती है तो लोग अक्सर सोचते हैं, यहाँ पर सबसे पहले लोगों के जहन में गन्ना आता है, लेकिन गन्ने के अलावा भी यहाँ पर चावल भी उगाया जाता है और गेहूँ भी उगाया जाता है, और यहाँ पर मंडीकरण की बहुत कमी है, जिसकी वजह से किसान बाकी इन फसलों पर काफ़ी परेशान रहते हैं। क्या मैं सही कह रहा हूँ?
हाँ जी बिल्कुल। बाकी गन्ने की भी परेशानी है, बाकी दो जो फसल है अपनी ਜਿਹੜੀ मतलब एक मुंजी ते एक कणक, ते नाल गन्ने की भी ये परेशानी है। ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵੀ 15 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਪੇਮੈਂਟ ਹੋਏਗਾ, ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ 14 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਜਰਾ ਸਾਡਾ ਪਿਛਲਾ ਉਹ ਪੇਮੈਂਟ ਹੁਣ ਹੋਇਆ।
नहीं, लेकिन ये तो सरकार तो कह रही, आप कह रहे हो 14 महीने के बाद हो रहा है, सरकार तो कह रही थी कि 14 दिनों में करेगी।
हाँ, 14 दिन का 14 महीने बनाती है ना, 14 दिन के 14 महीने बनाते।
अच्छा,
अब या मेरे ख्याल चौथे जो पिछला पेमेंट है वो होना आया है।
तो आप ये बताइए एक सेकंड कि जी आपका नाम?
अनंगपाल जी।
हाँ जी, अनंगपाल जी, एक चीज़ बताइए, यहाँ पर अभी योगी जी कह रहे हैं कि भाई 25 रुपये हमने प्रति क्विंटल, अभी एक साल अभी कुछ महीने पहले उन्होंने 25 रुपये प्रति क्विंटल गन्ने का दाम बढ़ाया और महीने के 500 रुपये किसानों के बैंक में हम डाल रहे हैं।
अनंगपाल।
इस तरह की जो नीतियाँ उन्होंने डाली हैं, आप लोग क्या ये जो बढ़ोतरी हुई है गन्ने के रेट में, जो महीने के 500 रुपये आ रहे हैं, इससे आप खुश नहीं हैं?
नहीं जी।
क्यों, क्या बात है भाई?
एक बार दिए 5 सालों में ये भी इन्होंने 25 रुपये। जो सरकार पहले रहे थे वे हर साल बढ़ावे थी।
और इनका 5 सालों में सिर्फ एक बार 25 रुपये बढ़ा है।
25 रुपये बढ़ाया, जबकि दूसरे प्रदेश में साइड वालों में हमारे 62 रुपये है, इन्होंने 350 कराया।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, nahid hasan जो यहाँ के उम्मीदवार हैं gathbandhan के, वो फ़िलहाल जेल में है, उन पर गैंगस्टर एक्ट लगी है। आप लोग को क्या इसके? हाँ जी
ये जो nahid hasan है ना जी, इसका डैडी भी यहाँ MLA रहा है, उसकी मम्मी भी MP रही है, ये खुद भी 2 बारी बने हैं। तो ये पक्की सीट होने के नाते इसको ये था भी जैसे इसको मैं बदनाम कर दूं, कोई ना कोई इसने मतलब बहाना बना के ये टारगेट बनाया इसका भी इसको चलान करूं, इसको मैं आने के लिए आगे आने वाले टाइम में मैं इसको इलेक्शन में मतलब जो है बदनाम कर दूं, और कोई चक्कर नहीं है, ना इसने कोई दोष है, ना कोई लेना ना देना है।
बापू नाम
70% कहते।
कुलवंत सिंह जी।
ना अपना? हाँ जी, कुलवंत सिंह जी, दसो ज़रा, मतलब आपको क्या लग रहा है इस बार कितने sikh यहाँ पर जो वोटर हैं, कितना सही मायने में gathbandhan के साथ जा सकता है?
ऐसा है जी, जो sikh है, जो किसान है ना, चाहे sikh है चाहे जाट है चाहे कोई भी है, सब gathbandhan में जाएगा। इनको वोट नहीं कोई मिलेगा। और सरदार का वोट तो मिलेगा नहीं बिल्कुल इनको। सरदार तो वैसे भी जे एक अद्धा सरदार पाएगा भी चोरी भावें पा दे, शरेआम वोट नहीं पाएगा कोई भी। ते क्यों बलादरी से भी डरता है। जौन सा एक पाएगा वो बलादरी उसको भी अपने बाईकाट करेगा उसका।
पिछले चुनावों में 2019 में, 2017 में कितने लोग होंगे जो पहले भाजपा में थे और अब यहाँ पर आ गए हैं gathbandhan में kisan andolan के बाद से?
देखो जी, पहले करीबन करीबन sikh समाज भी और आम भी कम से कम साथ 90% थे भाजपा के साथ।
भाजपा के साथ, अच्छा, हाँ
मैं भी मतलब पहले शुरू से ही जब से अपनी होश संभाली वोट करने लगा तो bjp की वोट दी आज तक।
हाँ जी।
पर यो साल ते ना जब किसान 700 किसान मर गया, किसान इतना परेशान हो गया, तो अब बिल्कुल बाइकाट कर दिया। एक दिन लखनऊ से भी फ़ोन आया था, उनको भी मना कर दी, हम नहीं इसमें रहेंगे, अब हम दूसरी पार्टी gathbandhan की
हमारी फसलें हैं, हमारा साथ करनाल जिला हरियाणा का जी, तो यहाँ पहले हमारी फसलें जाती थी उधर, अब ये हमारे पंजीकरण जो है देते थे हमारे को लिख के भी अब आप बेच सकते हो, आज हमारे पंजीकरण भी बंद कर दिए।
बताइए, एक तरफ किसान जो नए कानून आए थे उसके तहत कहना चाह रहे थे कि आप कहीं भी जाकर बेच सकते हो, लेकिन यहीं पर ही रोका जा रहा है, करनाल जाने से रोक दिया।
हर रोज ये बोलते थे जहाँ मर्जी किसान जाए मैं ये कर दूंगा, दुगने मोल दे दूंगा, लेकिन हमारे को तो यहाँ करनाल जमुना के पार नहीं जाने दे रहा।
ये बात बहुत महत्वपूर्ण है, ये समझनी। दर्शकों को भी मैं बता दूं कि ये किसान जो कानून आए थे, नए कृषि कानून, उसमें बार बार ये बोला गया था कि अब किसान को आज़ादी है कि वो कहीं भी जाकर अपनी फसल बेच सकता है, लेकिन यहाँ से करनाल लगभग 20 या 25 किलोमीटर ही होगा, 25 किलोमीटर है, वहाँ तक ही जाने पर यहाँ की सरकार रोक लगा रही है। आप लोगों को उम्मीद है कि अगर यहाँ gathbandhan की सरकार बनेगी तो यहाँ पर भी कुछ मंडीकरण बेहतर होगा, कुछ इस तरह की चीज़ें आएंगी?
हाँ जी, मंडीकरण की ज़मीन हमारे पर यहाँ पास में इधर भी है, इधर चुसाने के पास भी ज़मीन है। अगर गवर्नमेंट चाहे जो सी अगर नमी आ जाए उसके आगे भी रखेंगे, भाई हमको मंडी दो, मंडीकरण बनाओ, मंडी होएगी हमारी फसल जाएगी, या फिर हमारी हरियाणा में जाती है, नज़दीक है, हरियाणा में जाती रहे।
महंगाई क्या आपको लग रहा है पिछले 5 सालों में बढ़ी है, और क्या आय उसके हिसाब से आप लोगों की बढ़ी है किसानों की?
हाँ जी, किसानों की तो आय नहीं बढ़ी इन 5 सालों में, कंपनियों की आय ज़रूर बढ़ गई है। जैसे बिजली को लगा लीजिए, 2016 में 8,500 रुपया बिल था ट्यूबवेल का, आज 23,000 रुपया हो गया है।
जी।
तो आमदनी किसान की घट रही है। सीमेंट जो था 220 रुपये का कट्टा था, जो 450 रुपये का हो गया। सरिया जो 3,000 था 6,000 रुपया हो गया है। ऐसे ही कोई सी बाइक थी जो 45,000 की थी, आज 90,000 की हो गई है। जिसके कागजों में 2,500 रुपया लगता था, आज 10,000 में कागज बन रहे हैं। जो गाड़ी 6,000 की थी वो 10 लाख की हो गई है, 6 लाख की थी 10 लाख की। जो ट्रैक्टर 4, 4.5, 5 लाख का था वो आज 8, 8.5 लाख का हो गया है। मतलब हर चीज़ में हम GST दे रहे हैं 18%, 12%, 10%, लेकिन हमें कोई भी सरकार की तरफ से किसान को कोई मदद नहीं मिल रही है। एक kisan aandolan में सबसे बड़ी बात चलती थी जी, किसान हरियाणा का, पंजाब का बड़ा किसान, बड़े ट्रैक्टर, बड़ी गाड़ियाँ, लेकिन उसका कारण क्या था ये किसी भी चैनल ने आज तक नहीं बताया।
जी।
वहाँ का जो बड़ा कारण था, किसान वहाँ भी यही 2 एकड़ 3 एकड़ के हैं, लेकिन उनकी जो फसल है वो सरकारी रेट पे MSP पे बिकती है। अब उदाहरण के तौर पे मेरा 1000 क्विंटल धान हुआ, करनाल मंडी में मैंने बेचा वो 1960 रुपये, मेरा 19,60,000 का हो गया। अब मेरे रिश्तेदार लखनऊ उसी धान को 1000 को क्विंटल को 1100 में बेच रहे हैं, उनका 11 लाख को हो रहा है। 8,60,000 का एक फसल में नुकसान किसान का यहाँ हुआ, तो ट्रैक्टर वो भी बड़ा ले सकता है 8,60,000 में।
अगर ये नीतियाँ किसान की, अगर मीडिया हमारी ये सब चीज़ें सामने लेके आए तो कोई बड़ी बात नहीं है, किसान को भी कुछ इसका फ़ायदा मिलना चाहिए। अब पंजाब का किसान है, आम किसान के वहाँ जितना भी, चाहे छोटा किसान चाहे बड़ा, सबके आयुष्मान कार्ड बने हैं, हेल्थ इंश्योरेंस सबके हैं। किसी को कोई मेडिकल की ज़रूरत है 4-5 लाख तक सरकारें लगा रही हैं। ट्यूबवेल के बिल बिल्कुल फ्री है वहाँ, ट्यूबवेल का कोई किसान पे बिल नहीं है। इसलिए वो किसान हमारे से आगे हैं, यूपी का किसान इसलिए पीछे रह गया।
ये हाँ जी, सॉरी
इस पे किस सरकारों को सोचना चाहिए, कुछ विचार करना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ की मार जो है वो मिडिल क्लास, जैसे हमारे जैसे किसान हैं, 10 एकड़, 5 एकड़, 2 एकड़, 3 एकड़ का, इन्हें पड़ रही है। जीएसटी की मार भी नहीं पड़ रही है सारी, हर चीज़ पे जीएसटी दे रहे हैं, लेकिन सहूलत कोई किसान को मिल नहीं रही।
ना अंकल अपना है।
हरचंद सिंह।
लेकिन बिजली के बिल जो यूपी में बोला जाता था बहुत महंगे हैं, देश में सबसे महंगे में से एक है ये राज्य बिजली के बिलों के अगर देखें तो। लेकिन एक चीज़ बताइए, अभी कुछ ही दिन पहले योगी सरकार ने 50% कर दिए हैं सारे बिजली के बिल। आप लोगों ने भी सुना होगा, अभी उसके बिल तो नहीं आएंगे नहीं, लेकिन 50% बोला जा रहा है काट दिए गए हैं। तो
वो तो देखो जी, जब आगे लागू होगा तो पता तो तब लगेगा ना। अभी तो आज बिल घरों का बिल काटना आ रहा था, उसने पिछले महीने 300 आया, अब के 500 काट दिया
जू का तो है जी बिल।
है। तो आज ही बिल काटा उन्हें, तो पिछला 300 था घर के मीटर का, आज 500 काट निकाल दिया।
अभी ये कम बिलों का आपको अभी तक नए बिल नहीं आया ये।
एक मुद्दा है जी यहाँ स्वास्थ्य का।
हाँ जी जी,
कोरोना काल रहा, कोरोना काल में स्वास्थ्य का इतना बुरा हाल रहा। हमारे यहाँ तो पश्चिमी यूपी में तो हम देख रहे जितना भी है, कोई ऐसा मेडिकल है ही नहीं यहाँ पे जो मतलब जिससे हमारा इलाज समय पर हो सके। हमें कहाँ जाना पड़े, या तो हम चंडीगढ़, दिल्ली, मेरठ, वहाँ सुविधा है। हमारे यहाँ इलाके में कोई ऐसी सुविधा है नहीं जी।
नहीं तो फिर प्राइवेट में जाओ और उसका खर्चा।
नहीं, प्राइवेट में जाओ जी, वहाँ लूट हो रही, वहाँ लूट हो रही जी खूब।
अपना
ये बात है जी। और स्वास्थ्य का और शिक्षा का बुरा हाल है जी।
तो क्या इस बार स्वास्थ्य और शिक्षा और खेती और इस तरह के जो एक आम इंसान के जो मुद्दे होते हैं, क्या हिंदू मुस्लिम sikh ईसाई इन चीज़ों से ऊपर उठ के क्या स्वास्थ्य शिक्षा खेती इन मुद्दों पर वोट पड़ेंगे इस बार?
बिल्कुल जी बिल्कुल। और सबको इसी मुद्दों पे आना चाहिए जी। जो ये धार्मिक राजनीति छोड़ के सरकारों ने भी इस नीति पे ही काम करना चाहिए। जो स्वास्थ्य है, शिक्षा है, कृषि है, इन सब मुद्दों पे काम करना चाहिए।
और आपको लगा कि पिछले 5 सालों में इन मुद्दों पर कुछ काम हुआ है?
बिल्कुल नहीं, हम धरातल पे तो दिख नहीं रहा आज ही देखो।
यहाँ 2013 में एक बहुत बड़ा दंगा पास में हुआ था shamli मुजफ्फरनगर में, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं ये माना जा रहा था कि जाट और मुस्लिम के बीच में और हिंदू मुस्लिम के बीच में एक बड़ी खाई बनी थी। आप बताइए कि क्या वो खाई अब पाटी गई है? क्या हिंदू मुस्लिम sikh एक साथ वापस आकर अपनी मुद्दों, क्योंकि किसान यूनियन भी टूटी थी, गुलाम मोहम्मद जौला साहब अलग हो गए थे, किसान यूनियन पर भी इस पर असर हुआ था। क्या आपको लग रहा है इस kisan andolan से फिर से जो बड़ी बड़ी पंचायतें हुई हैं या पश्चिम यूपी में लोग वापस आए हैं?
आप बोलिए, फिर आप बोलिए जी।
ये तो भिड़ाए गए थे जी, ये धीरे धीरे अपने आप एक दूसरे से मिलना चाह रहे।
और क्या आप लोगों को लग रहा है kisan aandolan में जो इतनी बड़ी बड़ी पंचायतें हुई थी, क्या उसमें लोग वापस आए हैं?
वापस आए हैं।
हाँ जी, वापिस आए जी।
हाँ जी, आए हैं, ठीक। आप बोलिए जी।
देखो जी, सबसे मेन तो है गुरबाणी भी इस बात को कहती है, अवल अल्लाह नूर उपाया कुदरत के सब बंदे, एक नूर ते सब जग उपजया कौन भले को मंदे। क्योंकि जो ये नफरत की राजनीति है ये हमको नहीं चाहिए, क्योंकि ये मुसलमान है, ये हिंदू है, ये sikh है, ये ईसाई है, तो ये राजनीति जो सी है, एक साल जो आंदोलन चलिया है उस आंदोलन में ये सब कुछ ख़त्म हो गया। सब आपस में भाई भाई रल के बैठने लगे और बैठेंगे और इसकी ताकत भी दिखाएंगे।
हम अभी kairana vidhansabha सीट के रंगाना फार्म गांव में थे और इस बार किसानों ने जो एक चीज़ बोली है ये बहुत महत्वपूर्ण है कि इस बार धर्म की राजनीति से, बल्कि धर्म ही नहीं बल्कि नफ़रत की राजनीति से ऊपर उठ के शिक्षा, स्वास्थ्य, खेती, इन मुद्दों पर वोट पड़ेंगे। ये भी बोल रहे हैं यहाँ के किसान कि दुर्भाग्यपूर्ण इन चीज़ों पर कोई काम इस सरकार ने 5 सालों में नहीं किया है। CCA chunavi charcha के साथ आप लोग जुड़े रहें। उत्तर प्रदेश की चुनाव की खबरें आप तक आती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।